दोस्तों, स्वागत है आपका Pashu Care में। दोस्तों, मैं डॉक्टर विशाल सिंधवानी आज आपको इस video में जानकारी दूंगा पशु में होने वाली pica बीमारी के बारे में। दोस्तों, यह बीमारी पशु में हर उम्र की गाय या भैंस में देखने को मिल सकती है। पशु इस बीमारी में mitti, pathar, intein, चमड़ा, lakdi, haddiyaan, peshab peena, दीवारें चाटना शुरू कर देता है। दोस्तों, यह एक चिंता का विषय है क्योंकि जब पशु यह सब चीज़ें खाने लगता है तो यह सब चीज़ें पशु के पाचन तंत्र पर बहुत ही बुरा असर डालती है। पशु का पाचन तंत्र है उसे ब्लॉक कर सकती है, रुकावट पैदा कर सकती है। तो दोस्तों, आज इस video में मैं आपको इसका कारण भी बताऊंगा और साथ ही साथ इसका इलाज भी बताऊंगा। तो शुरू करने से पहले दोस्तों, मेरे इस चैनल Pashu Care को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, यह pica बीमारी होने के मुख्य तीन कारण हैं। पहला तो दोस्तों मिनरल्स यानी कि कुछ खनिज जैसे कि फास्फोरस और सोडियम की कमी से। जब पशु की डाइट में फास्फोरस और सोडियम की कमी होती है तो अक्सर पशुओं में यह बीमारी देखने को मिलती है। दूसरा, पशुओं के पेट में कीड़े होने के कारण भी यह पशुओं में यह बीमारी देखने को मिलती है। तीसरा दोस्तों, पशु की डाइट में अगर फाइबर जिसे रेशा कहते हैं उसकी कमी है तो उस कंडीशन में भी यह बीमारी पशुओं में देखने को मिलती है। दोस्तों, pica का जो मैं आपको इलाज बताने जा रहा हूँ वह पूरा असरदार है। अगर आपके पशु में यह बीमारी है तो आप अपने पशु को सबसे पहले पेट के कीड़ों की दवाई दें, अपने पशु की डिवर्मिंग करवाएं और उसके बाद अपने पशु को रोज़ाना सोडा फोस यह आपने अपने पशु को 80 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक देना है। अगर आपका पशु छोटा है तो आप 10 ग्राम डेली दे सकते हैं। यह सोडा फोस आपको अपने पशुओं को 10 से लेकर 15 दिन तक देना है। उसके बाद आप किसी भी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर लेकर अपने पशुओं को रोज़ाना 50 ग्राम डेली दे सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों, आपको अपने पशु को ये सेंधा नमक का बड़ा सा ब्लॉक लेना है। ये आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगा। इसे अपने पशुओं के सामने रखना है। पशु इसे चाटेगा तो इससे सोडियम की कमी पूरी होती चली जाएगी। तीसरा दोस्तों, आपको अपने पशु की डाइट में फाइबर को बढ़ाने के लिए हरा चारा और सूखा चारा की मात्रा बढ़ा दें। इस दोस्तों, यह जो मैंने आपको इलाज बताया है इसे करने से आपका पशु ये सब गलत चीज़ें खाना पीना छोड़ देगा। तो दोस्तों, अगर आपको यह मेरी video पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और आपका इस video से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कर सकते हैं।